नमस्कार दोस्तों, Smart Technicle Sagar चैनल में आपको स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बतलाऊंगा डीलर आपको 2017 से लेकर के 2022 के बीच में गेहूं चावल कितना दिया है और किस डेट को दिया है, उसका पूरा डिटेल्स अपने मोबाइल से कैसे निकालते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों कभी कभार ऐसा भी हो सकता है जो सरकार द्वारा जितना दिया जाता है गेहूं चावल उतना आपको मिलता है या नहीं मिलता है, उसका डिटेल्स आप अपने मोबाइल से निकाल सकते हैं, ठीक है। और ये भी आप देख सकते हैं जो उस rationcard में aadharcard कितना मेंबर का जुड़ा हुआ है उसका भी आप डिटेल्स निकाल सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ ये वीडियो को शेयर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना है, अपने मोबाइल में गूगल या क्रोम ब्राउज़र को इस तरह से ओपन कर लेना है। तो दोस्तों ओपन हो जाने के बाद जैसा कि यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिए हैं और सर्च में यहाँ पर टाइप करना है A E P D S Bihar, ठीक है, A E P D S Bihar लिख करके और दोस्तों इसको सर्च कर देना है। दोस्तों इसका लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से भी आप उसका डिटेल्स निकाल सकते हैं। अब आपको क्या करना है, इस तरह का पेज खुल के आ जाएगा आपके मोबाइल में। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है, सबसे फर्स्ट में जो लिंक है यहाँ पर आप देख सकते हैं H T T P S slash E P O S dot Bihar dot gov dot in, ये वाला लिंक है। इसके ऊपर में एक बार आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अब आपके सामने में इस तरह का पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको मिल जाता है Aadhaar enable public distribution system A P D S food and consumer protection department government of Bihar का ये ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने में खुल के आ जाएगा। अब आपको हम जूम करके बतला देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कई सारा ऑप्शन नीचे में देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन यहाँ पर देख सकते हैं आरसी डिटेल्स का मिल जाएगा, ठीक है। तो आरसी डिटेल्स के ऊपर में एक बार आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों आरसी डिटेल्स के ऊपर में क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में एक नया पेज इस तरह से खुल के आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पर मंथ का नाम सेलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जिस भी साल का आप डिटेल्स निकालना चाहते हैं उस साल को यहाँ से उस साल को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद rationcard नंबर को यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लास्ट में यहाँ पर सबमिट वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर में क्लिक करके और पूरा डिटेल्स निकाल सकते हैं। तो चलिए हम आपको बतला देते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं ये मंथ को जिस, जैसे यहाँ पर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, तो इसमें से जिस भी महीना का आप चेक करना चाहते हैं उस महीना को यहाँ से सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ये 2022 है, ठीक है। तो यहाँ पर 2021, 2020, 2019, 2018, 2017 जिस भी आप साल का डिटेल्स देखना चाहते हैं उस साल को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो चलिए हम 2020 को हम चेक करके आपको बतला देते हैं। तो जैसे यहाँ पर 2020 को सेलेक्ट कर लिए हैं, उसके बाद में यहाँ पर इस बॉक्स में rationcard नंबर को फिल करना है। तो चलिए यहाँ पर rationcard नंबर को हम फिल कर देते हैं। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पर rationcard नंबर को हम यहाँ पर फिल कर दिए हैं, उसके बाद सबमिट वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर में क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने पर सामने इस तरह से ये प्रोसेस लेगा और यहाँ पर सारा डिटेल्स इस तरह से खुल के आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ये पूरा जानकारी आप यहाँ पर निकाल सकते हैं, जो किस यानी सीरियल नंबर यहाँ पर मिल जाएगा और यहाँ पर मेंबर नेम मिल जाएगा, यानी उस rationcard में कितना फैमिली का नाम है ये भी मिल जाएगा और जेंडर मिल जाएगा, एज मिल जाएगा, स्टेटस यानी एक्टिव और aadharcard यहाँ पर जुड़ा है या नहीं ये भी यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको गेहूं चावल कितना मिलता है तो यहाँ पर ये यूनिट यहाँ पर देख सकते हैं ये मिल जाएगा, ठीक है। टोटल यूनिट कितना मिलेगा ये भी मिल जाएगा और किस महीने कौन सा व्यक्ति किस डेट को ये डीलर के यहाँ से ये राशन लाया है उसका यहाँ पर नाम मिल जाएगा, F E S I D और किस मंथ का है किस साल का है ये भी मिल जाएगा। तो इसी तरह से आप अपने मोबाइल से आप निकाल चेक कर सकते हैं जो 2017 और 2022 के बीच में कितना गेहूं चावल सरकार द्वारा आपको दिया गया है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।